हेलो फ्रेंड्स, तो आज से हम अपनी Microbiology की Unit-4 जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं। हमारे Unit-4 में इतना सारा सिलेबस है तो हम इसको धीरे-धीरे सारा Cover करेंगे। आज की वीडियो में सिर्फ हम पढ़ने वाले हैं designing of aseptic area के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं aseptic area होता क्या है। तो aseptic area एक ऐसा रूम होता है जिसको डिज़ाइन किया जाता है, कंस्ट्रक्ट किया जाता है। किसके लिए किया जाता है? माइक्रोबियल को प्रिवेंट करने के लिए। और प्रिवेंट का मतलब होता है रोकना या इनहिबिट करना। मतलब हमको एक ऐसी मतलब जगह चाहिए, जैसे ये रूम है तो हम कहेंगे कि ये हमारा क्या है, फ्री फ्रॉम माइक्रोब्स, मतलब इसमें एक भी बैक्टीरिया या वायरस या कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं है, तब हम कहेंगे ये हमारा क्या है, एक aseptic area है। अब ये बनाना, तो aseptic area का मतलब तो ये हो गया ये फ्री फ्रॉम बैक्टीरिया होता है ये। अब इसको बनाते क्यों हैं? क्योंकि हमें aseptic area इसलिए चाहिए क्योंकि जब हम ड्रग की प्रिपरेशन करते हैं अपनी, या हम कोई दवाइयाँ वगैरह भरते हैं, सिरप बनाते हैं, कैप्सूल बनाते हैं, या इनकी हैंडलिंग करते हैं, मतलब इसको रखते हैं, ये सब हम जब काम करते हैं तो हमको एक ऐसे इन्वायरमेंट की ज़रूरत होती है जो क्या हो, फ्री फ्रॉम बैक्टीरिया हो। क्यों हो? क्योंकि अगर हमने यहाँ पे कोई सिरप रखी, जैसे मान लीजिए यहाँ पे हमने कोई दवाई रखी है और यहाँ पे एक सिरप है। अब क्या करें, यहाँ पे हमने, आपको पता होगा जो सिरप वगैरह हमारे बेसिकली बनते हैं वो कढ़ाई की शेप में जो हमारे बड़े-बड़े मशीन्स होते हैं उसमें हमारे प्रिपेयर की जाती हैं, या कढ़ाई वगैरह में। तो जब हम उसको सिरप में डालते हैं तो होता क्या एक्चुअल में, यहाँ पे अगर ये ओपन एरिया है, इन्वायरमेंट है, तो आपको पता है कि इन्वायरमेंट में हमारे क्या होते हैं, बैक्टीरिया, वायरस, माइक्रोब्स होते हैं बहुत ज़्यादा। तो अगर उनको ऐसा एनवायरनमेंट यहाँ पे मिल गया कि जो इसके फेवर में हो, इस सिरप के, तो क्या करेंगे, वो इसमें अटैच हो जाते हैं और इसके साथ क्या हो जाएंगे, हमारे बोतल में पैक हो जाएंगे। तो ये सब के लिए हमको क्या चाहिए, एक ऐसा एनवायरनमेंट चाहिए जहाँ पे बिल्कुल भी माइक्रोब्स, बैक्टीरिया ना हो, जिससे जब हम इसमें इसको बोतल में फिल करें या मैन्युफैक्चरिंग कुछ भी प्रोसेस करें तो वहाँ पे क्या होगा, हमारा एक भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसमें नहीं जा पाएगा और हमारा जो है वो ये क्या रहेगा, प्योर रहेगा, सेफ रहेगा। और इसी को हम बोल देते हैं अपनी माइक्रो भाषा के बारे में स्टेराइल रहेगा। और स्टेराइल मतलब क्या होता है, pure, free from micro organism. तो उन सब के लिए एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाता है जिसके बाहर बाहर कितना कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जो इसके अंदर का ये एरिया है ये हमारा पूरा का एरिया फ्री फ्रॉम बैक्टीरिया है, या हम कह सकते हैं फ्री फ्रॉम माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। मतलब यहाँ पे एक भी हमारा वायरस या बैक्टीरिया नहीं होगा। तो ये हमारे क्या होते हैं, aseptic area होते हैं। अब इसको बनाया क्यों जाता है ये आपने देख लिया, होता क्या है ये जान लेते हैं। अब ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इसको पूछा कैसे जाता है, तो ये हम क्वेश्चन ऐसे हमारा इसका सीधा बनता है कि write in details about the construction and design of clean air room या फिर aseptic area, या इसको हम डायरेक्टली पूछ लेते हैं कि write in details about aseptic area, यानी कि aseptic area क्या होता है उसके बारे में आप लिखिए। और ये हमारा बेसिकली 5 मार्क्स वगैरह में आता है और कहीं कहीं ए के टी वगैरह में ये सेवन मार्क्स में भी पूछा जाता है। तो सिंपल हमारा इस तरह से ये क्वेश्चन बनता है, क्या होता है aseptic area, क्यों बनाता है, ये आपने जान ही लिया। अब ये हमारी वही है टेक्निक जो प्रिवेंट करती है किसको, microbial and particulated contaminated into ophthalmic and parenteral product. नहीं समझे तो ये है कि ऑप्थेल्मिक जो हमारी प्रिपरेशन होती है वो होती है हमारे आई ड्रॉप्स हो गई, मतलब जो आंखों की दवाइयाँ होती हैं ना वो हमारी आती है ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन में। और जो हमारी पेरेंटल प्रोडक्ट्स हैं ये हमारे जैसे इंजेक्शन वगैरह हो गए, बाकी और भी जितनी सारी मेडिसिन वगैरह, इन सब की ही हम एक्चुअल में यहाँ पे क्या करते हैं aseptic area में प्रिपेयर करते हैं, जिससे उन पर कोई भी वायरस या बैक्टीरिया ना लग सके। सिंपल है। अब जो हमारा aseptic area है ये हमारा बेसिकली चार भागों में डिवाइड किया गया ऑपरेशन के आधार पर, मतलब किन किन बेस पे हम करते हैं। पहला हमारा ग्रेड ए है, यहाँ पे क्या है कि हाई रिस्क वाले ऑपरेशन किए जाते हैं। हाई रिस्क जैसे filling and making aseptic transfer, वो मैंने अभी आपको बताया था कि हम क्या कर रहे हैं, फिल कर रहे हैं, यहाँ पे एक जगह से दूसरी जगह पे हम क्या कर रहे हैं, ट्रांसफर कर रहे हैं कोई भी दवाई का। तो इस टाइम पे सबसे ज़्यादा मतलब वो होता है कॉन्टामिनेट होने का। जैसे मान लीजिए हमने ट्रांसफ़र किया, उसी दौरान कोई माइक्रोब्स हमारा जुड़ गया तो क्या होगा, वो इस कंटेनर में पहुंच जाएगा। तो इस जगह पे हमारा ज़्यादा खतरा है, क्योंकि हम इसको फिर हमें दोबारा फिर से स्टेलाइज करना पड़ेगा, इतने सारे प्रिपरेशन फिर से दोबारा वही करना पड़ेगा। इसलिए क्या करते हैं हम इसको बहुत ही ज़्यादा हाई रिस्क वाले होते हैं तो हम ग्रेड ए में करते हैं इन सबको अप्लाई, जिसमें हम बहुत ही ज़्यादा सिक्योरिटी से करते हैं, मतलब एयर लॉक्ड वगैरह। ये अभी हम देख लेंगे कि किस तरह के हमारे एसेप्टिक रूम जो हैं डिज़ाइन किए जाते बनते हैं। ग्रेड बी में क्या है, background area of grade A, मतलब ग्रेड ए है जो ये काम हो रहा है, इसके साइड में ये भी होता है बैकग्राउंड, मतलब कह सकते हैं पीछे का, जिसमें भी हमारी प्रिपरेशन और फिलिंग यही काम सारे किए जाते हैं। ग्रेड सी में क्या होता है, preparation of sterile solution to be filtered, यहाँ पे फिल्टर वगैरह इन सब के द्वारा हमारे स्टेराइल सॉल्यूशन होते हैं वो प्रिपेयर किए जाते हैं। ग्रेड डी हमारा है handling of components after washing, मतलब वॉश वगैरह हमने अच्छे से कर लिया, उसके बाद हैंडलिंग जहाँ वर्ड आए आप समझिए कि उसको रखने की व्यवस्था कैसे उसको रखा जाएगा, फिर उसको ट्रांसफ़र किया जाएगा, इन सब चीज़ों के लिए मतलब हैंडलिंग आता है कि वो प्रोडक्ट तैयार हो चुका है, अब उसकी हैंडलिंग की बारी है, उसको कहाँ रखना है, कैसे रखना है, इन सब के लिए। ठीक है फ्रेंड, अब हमारा आता है following factor for designing of aseptic area, मतलब जो हमें क्लीन रूम aseptic area बनाना है उसके लिए कौन कौन से फैक्टर या कौन कौन सी बातें हैं जो हमको याद रखनी पड़ेंगी, तो वही सब हम इसमें पढ़ने वाले हैं। पहला तो ये है कि जितने भी aseptic area हमारे होते हैं, हम यहाँ पे देख लेते हैं एक सिंपल एग्जांपल जिससे आपको बहुत ही ज़्यादा इजी होने वाला है। तो जैसे ये समझिए, और ये डायग्राम फ्रेंड ये हमारा लेआउट है पूरे aseptic area का, तो ये आपको ज़रूर ज़रूर बना के आना है, क्योंकि डायग्राम ऐसा होता है जो एग्जाम में इफेक्ट डालता है और टीचर को भी अच्छा लगेगा। आपके मार्क्स ये समझिए एक दो पॉजिटिव में चलने लगते हैं। अगर आपकी थ्योरी में कुछ भी गलत हो जाएगा तो आपको इस डायग्राम की वजह से फिर भी अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो ये आप देखिए, तो इस तरह में जो भी हमारे गेट है, जैसे मान लीजिए ये गेट है या ये यहाँ से ओपन होता है, तो ये हमारे होते हैं एयर लॉक्ड होते हैं। और एयर लॉक का मतलब होता है कि वहाँ से हवा भी पास नहीं हो सकती। और ये इसलिए किया जाता है क्योंकि जो हमारे माइक्रोब्स होते हैं उनका क्या होता है, साइज बहुत छोटा होता है, लगभग 0.5 माइक्रोन या जीरो पॉइंट टू माइक्रोन इससे ऊपर के होते हैं, मतलब लगभग इस तरह के, तो इतने छोटे होते हैं। तो अगर हवा की भी जितनी जगह होगी जो हमारे नॉर्मल गेट वगैरह दरवाज़ों में होती है, वहाँ से हमारे बैक्टीरिया ईजिली आ सकते हैं। तो हमको aseptic area एक ऐसा एरिया बनाना है जिसमें हो ही नहीं, मतलब कैसा भी एक परसेंट भी हमारा माइक्रोब्स ना हो। इसलिए हम क्या करते हैं, एयर लॉक उसको करके रखते हैं। दूसरा क्या है, उसको हम मतलब पॉसिबल जितना दूर हो सके उतना दूर बनाया जाता है aseptic area को, जिससे उसमें अनजान लोग जो मतलब आ ना सकें, कोई इधर उधर के या फालतू की चीज़ें इधर उधर ना आ सकें। उसके बाद जो भी हमारे सरफेस हो, बाल हो, रूफ हो, छत हो, ये सभी क्या होनी चाहिए, हमारे स्मूथ होनी चाहिए, प्रिपेयर होनी चाहिए। मतलब किसी में हमारी क्या होनी चाहिए, जो आपने देखी होगी दरारें पड़ जाती हैं, या कहीं पे कोने, या कहीं पे बॉयज़, जैसे ये हमारी कोई छत है तो हल्के से बॉयज़ कहीं आ जाते हैं, हल्के से बिल्कुल, कहीं किनारों में थोड़ी सी दरार आ जाती है, तो ये हमारा कुछ भी नहीं होना चाहिए। क्योंकि अगर आप गौर करें तो आपके घर है, आप अभी भी देखना तो घर की जो किनारी है, जैसे ये हमारा घर है, ये हमारा थ्री डायमेंशनल, तो ये वाली जो किनारी है यहाँ पे अगर आप उंगली ऐसे लगाएंगे तो आपको हल्की सी क्या होगी, मिट्टी दिखाई देगी। तो इससे आप ये समझते हैं झाड़ू रोज़ लगती है घर पे, सफाई रोज़ होती है, फिर भी आपको यहाँ हल्की सी मिट्टी दिखाई देगी। क्या समझते हैं कि जो हमारे कोने वगैरह होते हैं किनारे, इन पे क्या हल्की सी मिट्टी वगैरह बंदी हो जाती है। इसलिए हमको क्या है कि ऐसी जगह यहाँ पे रखनी नहीं है, मतलब बिल्कुल प्रॉपर ध्यान देना है। उसके बाद गड्ढे, बॉयड्स, इन चीज़ों को, दरारें वगैरह होती हैं, इनको बिल्कुल भी हमें देख मतलब सब कुछ होनी नहीं चाहिए हमारे aseptic area, क्योंकि इनमें जो हमारे माइक्रोब्स हैं वो ग्रोथ कर सकते हैं, तो ऐसी एक भी जगह नहीं होनी चाहिए। उसके बाद हमारे जो यहाँ पे गेट जो होते हैं वो स्लाइडिंग डोर्स हमारे नहीं होते, जो ऐसे हम स्लाइड करके ओपन करते हैं वो डोर नहीं होते यहाँ पे। जैसे ये हमारे स्लाइडिंग डोर नहीं होते, हमारे डोर होने चाहिए स्विंग डोर होने चाहिए, जो ऐसे ओपन हो जाए ऐसे बंद हो जाए, और ये दोनों तरफ ओपन होने वाले डोर होते हैं, ठीक है। और वो भी हमारे क्या होने चाहिए, एयर लॉक्ड होने चाहिए, मतलब उसमें से एयर भी पास ना हो, ऐसे डोर हमारे होने चाहिए। उसके बाद ये हमारे जो ओपन होने चाहिए वो फ्लो ऑफ डायरेक्शन कैसा होता है हमारा, पॉजिटिव एयर प्रेशर से नेगेटिव एयर प्रेशर की तरफ। इसको हम समझ लेते हैं क्या है। तो जैसे ये समझिए कि ये हमारा कोई मतलब एक दो कमरे हैं यहाँ पे, ठीक है, ये हमारा दरवाज़ा है यहाँ पे। अब ये दरवाज़ा किधर खुलेगा, इधर खुलेगा कि इधर, वो हमारा एयर ऑफ फ्लो के प्रेशर पर डिपेंड करता है। कैसे, जैसे हमने यहाँ पे हवा इस कमरे में है तो इस कमरे में हवा, एग्जाम्पल समझ लीजिए यहाँ पे दस किलो हवा है, यहाँ पे हमारी पाँच किलो हवा है। तो आप नॉर्मली समझ सकते हैं कि जो हमारी दरवाज़ा है वो इस साइड खुलेगा, क्योंकि यहाँ ज़्यादा है यहाँ कम है, तो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ ओपन होगा। यही यहाँ पे किया जाता है। और ऐसा इसलिए बनाया जाता है क्योंकि क्या हो, जो हमारे बैक्टीरिया हैं, अब आप जानते हैं हल्के होते हैं तो वो हवा को अपोज तो नहीं कर सकते। जैसे हमारी एयर इस साइड चल रही है प्रेशर से, तो हमारे बैक्टीरिया है वो इस साइड नहीं आ सकते, वो क्या करेंगे, हवा के साथ ही फ्लो हो जाते हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हल्के होते हैं। इसलिए जो हमारे जो दरवाजे हैं वो एयर की डायरेक्शन में खुलते हैं। और जो हमारी एयर की डायरेक्शन होती है वो कैसी होती है, पॉजिटिव इन रूम, मतलब जैसे ये हमारा aseptic area है, इसका मेन दरवाज़ा ये है, तो यहाँ पे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है, यहाँ इंटर, तो यहाँ पे अगर यहाँ पे अगर पाँच होगी या छः एयर का प्रेशर है, एग्जाम्पल समझिए सिर्फ, तो यहाँ पे हमारी कितनी होनी चाहिए, दस।
इससे ज़्यादा इसलिए होनी चाहिए कि हमारा दरवाज़ा जो है ऐसा ओपन होगा, इस साइड ओपन होगा और हमारी जो एयर है वो इस साइड चलेगी, तो हमारे जो बाहर से बैक्टीरिया है वो अंदर ना आ पाए। और उसके बाद हम फटाक से यहाँ एयर लॉक्ड कर देते हैं जिससे हमारा कोई भी बैक्टीरिया अंदर ना आ पाए। इस तरह ये हमारा था पॉजिटिव और नेगेटिव का चक्कर। उसके बाद जो हमारे दो डोर होंगे, जैसे मान लीजिए कहीं पे हमारे दो डोर हैं, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, तो हमारे दो दरवाजे एक साथ कभी नहीं ओपन होंगे। अगर ऐसा होता है तो मतलब कॉन्टामिनेशन की ज़्यादा ज़्यादा होते हैं, इसलिए एक दरवाज़ा पहले ओपन है उसको पहले बंद करो, फिर दूसरा ओपन होगा। जैसे ये हमारा समझिए aseptic area है, ये हमारे दो रूम है, आप यहाँ से आए और यहाँ से आगे ये डोर ओपन है, उसके साथ ये ओपन नहीं होगा, ये ओपन है तो घुस गए, फिर इसको जब आप अच्छे से क्लोज कर दोगे फिर आप ये ओपन कर सकते हो, यहाँ एंटर कर गए, फिर ये आप अच्छे से क्लोज कर दोगे तब आप ये वाला डोर ओपन कर सकते हो। ये हमारा यहाँ रूल होता है। और एक साथ दो दरवाजे ना ओपन हो इसलिए हमारे यहाँ पे वार्निंग अलार्म सिस्टम लगाया जाता है कि अगर दो डोर आपस में खुल जाए तो वो क्या होगा, बजने लगेगा। उसके बाद जो भी हमारी ऑल यूटिलिटीज़ होती हैं, जैसे पाइप्स हो गए, डक्ट्स हो गए, ये हर घर में मतलब हर एरिया में ज़रूरी होते हैं। पाइप वगैरह चाहिए गैसेस के लिए, डस्ट के लिए, हमारे इन सब कामों के लिए। तो ये हमारे इस तरह इंस्टॉल किए जाते हैं कि इनमें कोई भी रेसेस ना हो, खिंचाव ना हो, तनाव ना हो, या फिर कहीं से अनसील्ड ना हो, या कहीं से क्रैक बढ़ता, मतलब वही सब इसमें नहीं होना चाहिए जिसमें हमारे माइक्रोबियल ग्रोथ कर सके। उसके बाद जो हमारा इसमें एक, एक फिल्टर और जो चेंजिंग रूम होता है वो भी हमारा एयर लॉक होता है। जो यहाँ पे आप देखिए चेंजिंग रूम, यहाँ से एंट्री करेंगे, ये भी एयर लॉक है जिससे जो हम साथ में आए वो ना हो। और अगर आपने कभी मेडिसिन की कंपनियों वगैरह में काम किया होगा तो आपको पता होगा कि जो चेंजिंग रूम होते हैं वहाँ पे जो मेडिसिन की कंपनियाँ होती है ना, उनमें एक अलग तरीके की ड्रेस दी जाती है ग्रीन कलर के, जिसमें हम हेयर तक हमारा कवर कर दिया जैसा, इससे एक भी बाल वगैरह टूट के अंदर ना जाए। तो ये हमारे क्लीनिंग चेंजिंग रूम होते हैं, ये भी हमारे एयर सील्ड होते हैं। और यहाँ पे हमें पहले चेंज करना पड़ता है, फिर हमें aseptic area वाली ड्रेस पहननी पड़ती है, तब हम अंदर जा सकते हैं। ये हमारा सिंपल इसका रूल होता है। उसके बाद इसमें जो एयर फिल्टर, अब हवा भी तो चाहिए रहने के लिए अंदर, क्योंकि बाहर से तो एयर लॉक है तो बाहर से तो हवा आ नहीं रही है। तो जो हम एयर को क्रॉस कराते हैं वो उसका हम हेपा फिल्टर के द्वारा यूज़ करते हैं। हेपा की फुल फॉर्म होती है हाई एफिशिएंसी पार्टिकुलेट एयर, और ये फिल्टर हमारा बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंट होता है, बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेट फिल्टर करता है। मतलब आप, मतलब आप बोल सकते हैं कि जो हेपा फिल्टर बहुत ही ज़्यादा अच्छी हवा देता है जिसमें हमारा एक भी बैक्टीरिया नहीं होगा, क्योंकि इसका जो पोर साइज होता है वो हमारा लगभग 0.2 माइक्रोन होता है और हमारे बैक्टीरिया वायरस का इसके ऊपर ही होता है लगभग। तो हमारे सारे बैक्टीरिया वायरस जो होते हैं वो इससे फिल्टर हो जाते हैं और अंदर नहीं आ पाते हैं। तो हम जो एयर फिल्टर है वो इसी का द्वारा यूज़ करते हैं और एयर प्रेशर भी हम इसी से मेंटेन करते हैं जो हमारी फिल्टर एयर आती है उसके द्वारा। ठीक है फ्रेंड, और ये हमारे वेरिएबल होते हैं, मतलब हम कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। और ये एरिया जो हमारी एयर है वो हमारी aseptic area में पास की जाती है, फ्री ऑफ माइक्रोब्स वाली, जो उसमें मतलब एक माइक्रोब्स ना हो वो हमारी हेपा फिल्टर के द्वारा हम फिल्टर कर लेते हैं। ये हमारा सिंपल क्या था, पूरे के पूरे फैक्टर जो होने चाहिए फ्रेंड। अब हम अपना एग्जाम्पल समझ लेते हैं। जैसे ये देखिए, ये हमारा एक लेआउट है सिंपल। तो यहाँ पे एंट्री है, सबसे पहले जैसे भी आना जो भी आएगा एंट्री, एक यहाँ पे भी है कंपोनेंट एंट्री की जाती है, यहाँ पे क्या है मटेरियल एंट्री की जाती है।
ये तीनों जगह हैं। फिर हमारे यहाँ पे होता है कंपाउंडिंग एंड प्रिपरेशन रूम, यहाँ पे हमारे वही ग्रेड ए का काम वगैरह होते हैं। फिर यहाँ पे हमारे यहाँ प्रोडक्शन एरिया, ऑटोक्लेव, स्टरलाइजेशन, यहाँ ऑटोक्लेव के द्वारा स्टरलाइज वगैरह ये सब किए जाते हैं। ये हमारी प्रोडक्शन एरिया, यहाँ पे भी हमारा क्या है, प्रोडक्शन की जाती है। उसके बाद यहाँ हमारा फाइनल आता है असेप्टिक रिसीविंग एरिया, जो हम एक्सेप्ट कर लेते हैं वो हमारे aseptic area. यहाँ पे एक हमारा होता है यूनी डायरेक्शनल क्लीनिंग जोन, मतलब यहाँ पे जो हम क्लीन करते हैं तो उसके लिए केवल एक ये दरवाज़ा है, अंदर जाएंगे और बाहर भी इसी से आएंगे। जैसे इन सब में दो दो दरवाजे हो सकते हैं, एक यहाँ से एक यहाँ, एक यहाँ से आ रहा है यहाँ, लेकिन ये वाला हमारा सिंगल वाला दरवाज़ा है, यहाँ से अंदर जाएंगे यहाँ, इसलिए इसका नाम है यूनी डायरेक्शनल क्लीनिंग जोन। इसमें भी सफाई होती है। फिर यहाँ पे आने के बाद असेप्टिक रिसीविंग एरिया से हमारा फाइनली प्रोडक्ट आता है क्वारंटीन में। क्वारंटीन हमारा आप समझ ही रहे हैं, आज के तो जानते हैं क्वारंटीन कर दिया, इसको क्वारंटीन कर दो। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे रख देते हैं प्रोडक्ट को 10 14 15 दिन के लिए, ग्रोथ भी देख लेते हैं और भी कुछ देख लेते हैं, और इसमें मतलब सेफ रहता है हमारा प्रोडक्ट। एक एंट्री यहाँ भी दी जाती है क्वारंटीन प्रोडक्ट के लिए, और यहाँ हमारा प्रोडक्ट एग्जिट है, यहाँ से हमारा प्रोडक्ट क्या है, एग्जिट कर दिया जाता है। तो वर्किंग हमारी सेम यही होती है। एंट्री हम यहाँ से लेते हैं, क्लीनिंग रूम में यहाँ हम क्लीन वगैरह कर लेते हैं, यहाँ से कंपोनेंट की एंट्री हो रही है, फाइनल हमारा यहाँ मटेरियल एंट्री हो जाती है। फिर यहाँ से सारा कुछ हमारा जाता है इसमें, यहाँ हमारी प्रिपरेशन वगैरह की जाती है। फिर हमारा फर्दर यहाँ पे की जाती है स्टरलाइजेशन की नीड होती है, जरूरत होती है, स्टरलाइजेशन वगैरह करते हैं, ऑटोक्लेव करते हैं। फिर ये हमारा पूरा होने के बाद जाते हैं हम aseptic area में, यहाँ हमारी रिसीविंग हो जाती है। aseptic area में पूरा का पूरा जो प्रोडक्ट है aseptic area में पहुंच जाता है। फिर यहाँ से फर्दर इसको क्वारंटीन कर देते हैं, जरूरत होती है यहाँ भी ले जाते हैं एक बार यूनि डायरेक्शनल क्लीनिंग जोन के लिए। फिर एक क्वारंटीन प्रोडक्ट हमारा प्रोडक्ट एग्जिट में आ जाता है और हमारा प्रोडक्ट यहाँ से क्या हो जाता है, एग्जिट। एक एंट्री हमारी यहाँ भी दे दी जाती है। तो I hope आप लोगों को ये पूरा समझ आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे के टॉपिकों को Cover करेंगे। तो आपको अगर और वीडियोस देखनी हो तो आप अंदर जाके हमारे चैनल में प्लेलिस्ट में जाके आप सारे सब्जेक्ट की सब्जेक्ट की सिलेबस वाइज वीडियोस देख सकते हैं। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.